हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका helloscholar में। आज हम पढ़ेंगे 20 अगस्त के यानी 20 अगस्त के current affairs. So question number 1, which state has launched plantation drive Krishna Kunj? Chhattisgarh, Jharkhand, Bihar या उड़ीसा? कौन से स्टेट ने, कौन से राज्य ने प्लांटेशन ड्राइव को लॉन्च किया है? अब प्लांटेशन ड्राइव का मतलब क्या होता है? प्लांटेशन ड्राइव से मतलब हमें पता चल रहा है कि कुछ पौधे वगैरह प्लांट करने हैं, उसके, उससे रिलेटेड कोई ड्राइव है, राइट। तो ये कौन से स्टेट ने करी है? ये करिए छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार या उड़ीसा में से छत्तीसगढ़ ने, ठीक है। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है भूपेश बघेल, उन्होंने कृष्णा कुंज को लॉन्च किया है। इनका एम क्या है? इनका एम ये है कि ये अर्बन फॉरेस्ट क्रिएट कर सकें जिसमें कि कल्चरली सिग्निफिकेंट और बाकी जो यूज़फुल ट्रीज़ हैं वो हो सकें। कल्चरली सिग्निफिकेंट जैसे कि, अ, हमारा अशोक का पेड़ हो गया, तुलसी के पौधे हो गए और आम का पेड़ हो गया, ये सब हम उसमें पूजा में इस्तेमाल होते हैं, ये हमारे कल्चर का पार्ट है। यूज़फुल ट्रीज़ हो गए जैसे कि इंडिया गेट पे क्या है कि इंडिया गेट पे बहुत सारे जामुन के पेड़ लगा रखे हैं, ठीक है, जगह जगह पे। और जैसे हम सोसाइटीज़ वगैरह होती हैं तो दिल्ली में वहाँ पे कुछ कभी बनाना ट्री हो लग जाता है, कभी वहाँ पे, अ, कभी वहाँ पे तुलसी वगैरह लगा देते हैं, कभी एलोवेरा लगा देते हैं, और कहीं पे वो अनार के पेड़ लगा देते हैं, अमरूद के पेड़ लगा देते हैं। तो ये सारे, ये सब चीज़ें क्या करती हैं, ये सब ची-, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, ये सब यूज़फुल ट्रीज़ होते हैं। अब हमें फ्रूट मिलेगा, शहतूत मिलेगा, शहतूत के पेड़ लगते हैं, तो ये सब हमें फ्रूट्स देंगे, तो these are useful trees, right. तो ऐसा ही, ऐसा ही कॉम्बिनेशन का उनको फॉरेस्ट जो है वो बनाना है। कहाँ पे? 162 स्पॉट्स पे। और ये कब लॉन्च किया गया? ये लॉन्च किया है जन्माष्टमी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये कहता है कि which state has declared Dahi Handi an official sport. Dahi Handi कब खेला जाता है? जन्माष्टमी में दही हांडी होती है, लोग बहुत सारे गोविंदास होते हैं वो ऊपर चढ़ते हैं, फिर कोई एक जो है वो दही हांडी, अ, तोड़ता है, ठीक है। गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश? तो बच्चों वो लॉन्च किया है महाराष्ट्र ने, ठीक है। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर, उनका नाम है एकनाथ शिंदे, उन्होंने ये कहा है कि दही हांडी जो है वो अब से स्टेट का स्टेट स्पोर्ट्स कैटेगरी में आएगा और एक ऑफिशियल स्पोर्ट के तौर पे खेला जाएगा, ठीक है। और उन्होंने ये बोला कि प्रो दही हांडी और गोविंदास जो है पार्टिसिपे-, अ, एक, अ, प्रो दही हांडी करके जो डिसिप्लिन, डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कैटेगरीज है, वहाँ पे वो खेला जाए, वह उस कैटेगरी में खेला जाएगा। तो प्रो दही हांडी और गोविंदास की कैटेगरी में गेम होगा, जो पार्टिसिपेट करेगा, जो जीतेगा पार्टिसिपेंट्स को क्या स्पोर्ट्स कोटा के अंदर जो है गवर्नमेंट जॉब्स में रिजर्वेशन जो है वो मिलेगा। They will get the government job under sports quota. तो अब ऑब्वियस ही बात है क्योंकि ये रिकग्नाइज्ड स्पोर्ट है, एक स्टेट का ऑफिशियल रिकग्नाइज्ड स्पोर्ट है, तो वो स्पोर्ट्स कोटा से उनको जॉब्स जो है वो मिलेगी। जैसे कि हमने देखा था कि टू परसेंट ऑफ रिजर्वेशन जो है वो मिल रहा था कहाँ पे, साउथ का कोई स्टेट था वहाँ पे मिल रहा था, कि उन्होंने एक्सटेंड कर दिया कि टू परसेंट ऑफ रिजर्वेशन अब हर तरीके की गवर्नमेंट जॉब्स में जो दिया जाएगा स्पोर्ट्स पर्सन को, राइट। <clears throat> तो वैसे ही that was in Karnataka. So अब उनको जो गोविंदाज होंगे जो उसमें पार्टिसिपेट करेंगे उनको दस लाख का इंश्योरेंस भी मिलेगा। जैसे सपोज़ क्या होता है वो it is a kind of dangerous games, तो अगर वो उसको खेलेंगे तो कभी लग वग जाती, कोई चोट लग जाती है तो उनको दस लाख का इंश्योरेंस कवर जो है वो मिलेगा। Next question, who has been appointed to the panel of eminent expert on internet governance by UN Secretary General Antonio, Antonio Guterres? Antonio Guterres ने अभी रिसेंटली यूक्रेन को विजिट किया है, ठीक है, अ, ये इसलिए भी न्यूज़ में है। और इन्होंने, अ, एक पैनल बनाया है, उनका न-, उस पैनल में क्या है, एमिनेंट एक्सपर्ट है इंटरनेट गवर्नेंस के। इंटरनेट गवर्नेंस यानी कि जो, अ, इसमें एम तो आएगा ही, बट इंटरनेट गवर्नेंस बेसिकली क्या है कि कैसे अब, क्योंकि डिजिटाइजेशन जो है वो बढ़ रहा है, people are using, more people are using internet day by day, so it is, it is very important to, uh, regulate those things, है ना। तो उमेश, अ, उदय उमेश ललित, राजीव कुमार, नरेंद्र मोदी या अलकेश कुमार शर्मा। तो बच्चों वो हैं अलकेश कुमार शर्मा। अलकेश कुमार शर्मा को UN general, UN secretary general Antonio Guterres. अब यहाँ से एक क्वेश्चन बन जाता है, यूएन के सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटरेस, ठीक है। इन्होंने किसको अपॉइंट किया? अलकेश कुमार शर्मा को अपॉइंट किया, जो कि आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं, ठीक है। और ये इंडिया के, ये क्या थे बेसिकली, ये सेक्रेटरी थे किसके, सचिव थे India's electronic and information technology के। अब इनको व-, अब इनको वहाँ पे उस पैनल में अपॉइंट कर लिया गया। एक और, एक और इंडियन है, उनको भी करा गया, उनका नाम है अमनदीप सिंह गिल, ठीक है, अमनदीप सिंह गिल, उन्होंने, उनको भी इस पैनल में जो है वो अपॉइंट किया गया है। अब इसका बेसिकली एम क्या है, इस, इसका बेसिकली एम ये है कि to deal with strategic and urgent issues. जैसे कि मैंने आपको बताया स्ट्रैटेजिक और अर्जेंट इश्यूज़, अब आपको इतना बड़ा इंटरनेट है, इतना, इतना वास्ट है, तो आप उसको विदाउट एनी स्ट्रैटेजी तो आप उसको रू-, उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, उसको गवर्न नहीं कर सकते। तो you need some kind of strategy and urgent issues like cyber wars we are seeing, we हम लोग देखते हैं कि cyber wars day by day बढ़ती जा रही हैं, है ना। फिर हम देखते हैं कि कभी कोई हैकिंग हो जाती है, कुछ कभी कुछ डेटा लीक हो जाता है, तो all these things are very urgent issues, तो उन पे ही सारा काम होगा, ठीक है। Next question, when is World Humanitarian Day 2022 is celebrated? 19 July, 20 July, 19 August या फिर 20 जुलाई। तो बच्चों वो सेलिब्रेट होता है 19 अगस्त को, कल, ठीक है।
अब कल एक और दिन पड़ा था, वो था world photography day. World photography day is also celebrated on nineteen August. अब कोई <clears throat> ठीक है, अब कोई भी डे अगर सेलिब्रेट होता है तो उसका एक थीम होता है, हर साल उसका थीम जो है वो चेंज होती है ना। तो अब देखते हैं कि ये क्यों सेलिब्रेट किया जाता है। ये सबसे पहली बात तो नाइनटीन अगस्त को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? ताकि to pay tribute and homage, ठीक है, to brave hearts who leave no stone unturned to come forward and work towards a humanitarian cause. वो किसके लिए वर्क करते हैं? जो मानव जाति है उनके बेटरमेंट के लिए वर्क करते हैं, उनके लिए वर्क करते हैं, उनके राइट्स के लिए वर्क करते हैं, उनकी फैसिलिटीज़ डेवलपमेंट के लिए वर्क करते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअली मैं पहले इसकी थीम पढ़ लेते फिर पढ़ते कि ये क्यों सेलिब्रेट करते हैं। जो थीम थी to show how the importance, to show the importance, effectiveness and positive impact of humanitarian work, यानी कि अगर हम आगे बढ़कर मानव जाति के लिए कुछ करते हैं तो उसका क्या इंपॉर्टेंस रहता है, क्या उसकी इफेक्टिवनेस रहती है और कितना उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट रहता है दूसरों पे, ठीक है। अब ये क्यों सेलिब्रेट करते हैं कि क्या हुआ था कि नाइनटीन अगस्त टू थाउजेंड थ्री में, ठीक है, बाईस लोग थे, बाईस ह्यूमैनिटेरियन एड वर्कर्स थे जो कि ह्यूमैनिटेरियन कॉज मतलब ह्यूमैनिटेरियन उसके लिए काम कर रहे थे। तो उनको जो है वो कहाँ पे बगदाद इराक में मार दिया गया था बॉम्ब अटैक से। वो कैनल होटल में ठहरे हुए थे और वहाँ पे उनको मार दिया गया। तो पाँच साल बाद यूएन ने ये डिसाइड किया कि हम नाइनटीन अगस्त को वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे जो है वो सेलिब्रेट करेंगे। Next question, which one of the following statement about the Palan thousand national campaign and parenting app is incorrect? ध्यान से सुनो, you have to point out incorrect. Focus is on cognitive development of children in first five years of their life. Focus on development of both mother and child. The app will provide caregivers with practical advice on what they can do in their everyday routine and will help resolving the various doubts of parents and will direct your efforts in development of child. Fourth option is all of the above. कौन सा इसमें करेक्ट है, कौन, कौन सी स्टेटमेंट इनमें से इनकरेक्ट है या फिर ये सारी ही इनकरेक्ट है। So answer is one. Option one, statement one, it focuses on the cognitive development of children in the first five years of their life is incorrect. Why? Because it focuses on the cognitive development of the children in first two years of their life. ठीक है, दो साल के लिए होता है, पाँच साल के लिए नहीं। अब ये किसने लॉन्च किया गया है, किसने लॉन्च किया है, क्यों लॉन्च किया है, वो देखते हैं। ये लॉन्च किया गया है हमारी union minister of state for health Bharti Pravin Pawar के द्वारा, ठीक है। ये एक डॉक्टर भी हैं। अब इन्होंने क्या समझा है, इन्होंने ये समझा है कि जो फर्स्ट थाउजेंड डेज होते हैं किसी भी बच्चे के, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, उसकी जो मेंटल डेवलपमेंट है, है ना, मेंटल डेवलपमेंट जो है वो तभी से, जब से बेबी फॉर्म होना स्टार्ट होता है तभी से उसकी डेवलपमेंट जो है स्टार्ट हो जाती है। और बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम तब से ही तब से ही ऐसी पॉलिसी बनाई कि तब से ही लेकर दो साल तक बच्चों का जो केयर है वो हम कर सकें, है ना। अब हम देखते हैं कि ये हम पढ़ क्यों रहे हैं। हम ये इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि क्या हुआ था कि 2014 में क्या था, forty forty five per thousand जो लाइफ बर्ड्स थे, बच्चे क्या थे, दो साल में मर जाते थे। अब थर्टी फाइव हो गया, वो रिड्यूस हो गया, है ना, जो हम बोलते हैं इन्फेंट चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट जो है वो अब रिड्यूस हो गया है। पहले forty five per thousand birth था, अब thirty five per thousand birth है इन टू थाउजेंड नाइनटीन। फाइन। अब हम देखते हैं कि पालन थाउजेंड में क्या किया गया। नेशनल कैंपेन है एक तो ये, ठीक है, और एक पेरेंटिंग ऐप जो है वो भी लॉन्च किया जाएगा। अब पेरेंटिंग, अब हम सब देखते हैं कि हर चीज़ जो है वो ऐप पे अवेलेबल है, तो app is the most convenient way to like to get to know about something. कुछ भी अगर आपको जानना है, you go on you go on Chrome, you search that, ठीक है। लेकिन अब इंटरनेट पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अब you can not rely on everything. तो एक स्पेसिफिकली एक ऐप बना दिया गया जो कि क्या करेगा, केयर गिवर्स को, जो भी बच्चे को संभाल रहा है, पेरेंट्स को और फैमिली को क्या करेगा, वो गाइड कर देगा कि आपको ऐसे ऐसे करना है और ऐसे ऐसे नहीं करना है, ठीक है। अब फर्स्ट वो जो फर्स्ट थाउजेंड डेज होंगे वो स्टार्ट कब से होंगे? वो स्टार्ट होंगे the moment a woman conceives, ठीक है। उसको पता चलता है that she is now she she has conceived, she is now pregnant, तब से वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। During the time from the time of pregnancy start हो जाता है और till two years of the growing of child's life, यानी दो साल तक बच्चा जब तक नहीं हो जाता तब तक, ठीक है। अब ये क्या करता है, उस टाइम पे राइट न्यूट्रिशन के बारे में बताएगा, स्टिमुलेशन, लव, सपोर्ट, इन सब चीज़ों के बारे में बताएगा। और जो हंड्रेड डेज़ क्या करता है, एक सॉलिड प्लेटफॉर्म है फॉर अ चाइल्ड, एक चाइल्ड की physical, mental, emotional, cognitive and social health के लिए। ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब कॉन्सेप्ट और ये सब चीज़ें जो हैं हम पहले बहुत ज़्यादा नज़रअंदाज करते थे, ये सब तो था ही नहीं हमारे कल्चर में, हमारे एजुकेशन में। जो डॉक्टर्स हैं या वही सब इन सब चीज़ों के बारे में ज़्यादा जानते थे, but now the parents are aware. अब पेरेंट्स जो हैं वो they are keen to keen to gather knowledge about all these things, क्या उनके लिए सही है, क्या उनके बच्चों के लिए सही है या नहीं। तो इस तरीके से थ्रू द ऐप उन्होंने एक फ़ोन में ही एवरीथिंग ऑथेंटिक जो है वो अवेलेबल करवा दी, ठीक है। अब ये साथ में किसके साथ मिशन है? ये मिशन है राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम, ठीक है। ये एक मिशन था, उसके साथ ही इसको जोड़ दिया गया पालन थाउजेंड को, ठीक है। और ये किस पे फोकस करेगा? फर्स्ट थाउजेंड डेज़ पे। अब हम देखते, अब हम जानते हैं कि ये जो मैंने आपको बताया पूरा, ये क्यों ज़रूरी है, क्योंकि देखो जब भी कभी कोई भी आंसर राइटिंग वाला क्वेश्चन होता है या जो भी आप exam देते हो जिसमें आंसर राइटिंग है, तो उसमें अगर वुमेन या फिर चाइल्ड डेवलपमेंट के बारे में कोई बात होती है तो this is this is a very very important topic to study about your exams. जैसे अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हो या फिर कोई आपका रिटन exam है तो वहाँ पे।
Next question, Which one of the following is the statement regarding Indian Olympic Association are in uh, sorry are correct? It also acts as the Indian Commonwealth Game Association. It is responsible for selecting athletes to represent India at the Commonwealth Games. It organizes Olympic Games. It organizes Commonwealth Games. कौन से स्टेटमेंट इनमें से सही है? One two three two three one two three three four one two one two three four, कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो बच्चों इसमें से वन और टू स्टेटमेंट यानी ऑप्शन सी इज़ करेक्ट. अब हम थोड़ा जानते हैं कि इसके बारे में ये है क्या इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, ठीक है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में आई ओ ए बोलते हैं, ठीक है। और इसको एक और नाम से जानते हैं, इंडियन ओलंपिक कमेटी के नाम से भी जानते हैं। इसका काम क्या है, जैसे कि ओलंपिक गेम्स हुए, एशियन गेम्स हुए, है ना, और इंटरनेशनल गेम्स हुए, तो ये क्या करता है, उसमें एथलीट्स जो होते हैं ऑल ओवर इंडिया उनको चूज़ करते हैं कि ये ये पर्टिकुलर एथलीट्स जो है वो जाएंगे इंटरनेशनल गेम्स में, ठीक है। इसका यही काम है। और इसको it also act as Indian Commonwealth Game Association, जो आपको थर्ड पॉइंट था, तो ये इंडियन कॉमनवेल्थ गेम एसोसिएशन के तौर पर भी ये काम करता है, जो कि कॉमनवेल्थ गेम्स जब होते हैं तब उनमें जो भी एथलीट्स जाते हैं उनको ये सिलेक्ट करता है। कब बना था? 1927 में, हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में। अब हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि जो दिल्ली हाई कोर्ट है उसने एक three member committee of administrator C O A जो है वो अपॉइंट किया है, ताकि वो आई ओ ए के इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के day to day task, day to day काम को देख सके, ठीक है, कर सके। इसलिए अब इसको कौन, इस कमेटी में कौन होंगे? इस कमेटी में होंगे हमारे justice, retired justice justice Anil R Dave, हमारे सी ई सी कौन एस वाई कुरैशी, हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स सेक्रेटरी विकास स्वरूप, ठीक है। ये तीन लोग होंगे वो इस कमेटी में होंगे। प्लस तीन स्पोर्ट्स पर्सन होंगे, उनका नाम है अभिनव बिंद्रा, जिनको कि हम सब जानते हैं शूटर हैं, लॉन्ग जंपर अंजू बॉबी और हमारे आर्चर एल बोमलिया देवी, ठीक है। अब हम जानते, अब हम इसके बारे में एक और चीज़ जानते हैं कि ये कमेटी करेगी क्या। ये कमेटी न्यू कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बनाएगी किसका, स्पोर्ट्स का, कि उस स्पोर्ट्स में जिस किस तरीके से लोग जो हैं, किस तरीके से रूल्स को रिन्यू किया जाएगा, किस तरीके से लोग, लोगों को, एथलीट्स को सिलेक्ट किया जाएगा, किस तरीके से उनका पूरा इलेक्टोरल रोल होगा। नए जब जैसे जो इलेक्शंस होते हैं, जब इन सब के भी इलेक्शंस होते हैं कि आप how will you choose the chairperson, how will you choose the committee person, how will you choose all these important post, है ना। तो उनका जो हेड चूज़ किया जाएगा, वो सब चीज़ें जो होती हैं वो थ्रू इलेक्शंस होती हैं। तो हर एक कुछ जो भी इंटरनेशनल, जो भी, जो भी नेशनल इंपॉर्टेंट बॉडीज़ होते हैं उनके अपने अपने एक इलेक्शन क्राइटेरिया होता है, इस इस तरीके से पर्टिकुलर वे से इलेक्शन होगा और जो उनका रिप्रेजेंटेटिव या फिर हेड जो है वो चूज़ होगा। तो वही, तो उसका जो है न्यू तरीके से अब किस तरीके से इलेक्शन हो, क्योंकि इसमें जो जो स्पोर्ट्स हैं उसमें हमें रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। Next question, who will be the face of vigil vigil aunty campaign? Vigil aunty campaign बहुत फ़नी सा नाम है, बट ये एक Bank के द्वारा स्टार्ट किया गया है। फर्स्ट अनुराधा मेनन, कौन फेस हो गया? अरुणा अरुणा अनुराधा मेनन, चंदा कोचर, उदय कोटक, अरुंधति भट्टाचार्य। तो दोस्तों इनका जो फे विजिल आंटी की जो फेस होंगी वो है अनुराधा मेनन। अब हम देखते हैं कि अरुण अनुराधा मेनन थी कौन, हैं कौन और ये किसने स्टार्ट किया। H D F C bank ने ये कैंपेन जो है वो स्टार्ट किया विजिल आंटी, ताकि to promote safe banking habits. लोगों के अंदर बैंकिंग हैबिट्स जो है वो सेफ़ नहीं है, जैसे कि सेफ़ बैंकिंग हैबिट्स नहीं है, जैसे कि अगर कोई पर्सन जो है वो कैश निकाल रहा होगा तो हम देखते हैं कि कई बार दूसरा पर्सन भी एटीएम में एंटर कर जाता है, विच इज़ नॉट सेफ़. अपना पासवर्ड शेयर कर देना, अकाउंट डिटेल शेयर कर देना, ओटीपी शेयर कर देना, ऑल दीज थिंग्स, ठीक है। अब अनुराधा मेनन मेनन है, इन्होंने लोका लोला कुट्टी कर का एक कैरेक्टर इन्होंने प्ले किया था टेलीविज़न से, इस वजह से बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी। तो उन्हीं को विजिल आंटी कैंपेन के तो कैंपेन के फेस के तौर पर उनको अपॉइंट कर दिया गया। H D F C bank का एक और कैंपेन था जो कि साइबर सिक्योरिटी के लिए था, ठीक है। ये जो कैंपेन है ये इंपॉर्टेंट है, ये ये सब क्या दिखाते हैं कि आप किस तरीके से साइबर सिक्योरिटी को और भी ज़्यादा टाइटन कर सकते हो और भी ज़्यादा इन्हांस कर सकते हो, ठीक है। आप ठीक है, नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे तो सब कुछ हो रहा है, बट लोकल लेवल पे आप क्या कर सकते हो। तो मुंह बंद करो कैंपेन जो था वो एच डी एफ सी ने निकाला था। ये क्यों था कि आप अगर आप बोलोगे, है ना, अगर आप अपना पासवर्ड शेयर कर देते हो या अगर आप Bank में बात कर रहे हो और आपने किसी से अपना पिन शेयर कर दिया और कुछ भी ऐसा कर दिया, तो it can lead to problem. Financial security आपकी जो है वो ब्रीच हो सकती है, ख़राब हो सकती है, कोई उसमें इंटरवीन कर सकता है, तो you should not do like that. तो वही था मुंह बंद करो कैंपेन। तो इसलिए तो the new campaign featuring Menon, H D F C bank ने क्या कहा है कि will complement the existing cyber security campaign, मतलब जो और भी जो existing cyber cyber security campaign होगा उनको भी उनको भी जो अनुराधा मेनन होंगी उनको भी, उनका भी, मतलब उन सारी कैंपेन्स का भी फेस उनको बनाया जाएगा। Who has become India's first Indian footballer to play in UAE Women's Champion League? Manisha Kalyan, Bala Devi, Aditi Chauhan या कृष्णा सिंह? कौन बनी है सबसे पहली इंडियन फुटबॉलर, फीमेल फुटबॉलर, ठीक है, जो कि क्योंकि वुमेन्स चैम्पियन है तो यूएई वुमेन चैम्पियनशिप में कौन जीतेंगे, चैम्पियन लीग में कौन खेलेंगी, तो वो बनी है मनीषा कल्याण। वो कौन है? हमारी इंडियन फुटबॉलर है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैंने आपसे कल पूछा था, the concept of DPSP has been taken from which country? It was taken from Irish It is taken from Ireland, Irish constitution से हमने लिया है। आज का क्वेश्चन है कि how many time preamble of India Indian constitution has been amended, यानी कि कितनी बार हमने अपने प्रियम्बल में संशोधन किया है। तो हमने कितनी बार किया है वो हमें, वो आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में। और I think two students have, two और one student have commented the right answer कि it has been taken, D P S P has, D P S P has been taken from Irish constitution. So that's all for today. I hope you like the video. Kindly like, share, comment and subscribe, and give your valuable feedback in the comment section. Join our Telegram channel for latest job updates and current affair PDFs. Thank you everyone.